जय श्री राम भाई सभी को। तो कैसे हो आप सब लोग? तो आज की वीडियो में हम देखने वाले TEAM OMEGA की HIGHLIGHTS। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ओमेगा फैंस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पे लाइक और कमेंट भी कर दीजिए।
हमने पहले टीम एक्सपार्क के साथ बुसान की एक फाइट देखी और वापस से दिख रहा है और स्लग वापस शुरुआत कर चुके हैं, एक ओपनिंग बनाई टीम के लिए। क्या टीम एक्सपार्क को समाप्त किया? जी हाँ बिल्कुल, एक झटके में समाप्त किया। ओमेगा के पास आपको दो फिनिशर्स दिखेंगे, बीस्ट के पास एक दिखेगा।
ये फाइट अभी के लिए वो रिवेंज की बनी हुई है और इस रिवेंज पे रंग में भंग डालने के लिए नॉन एक्स नॉन एक्स के खिलाड़ी भी बहुत जल्दी पहुँच जाएँगे उस फाइट की तरफ।
बीस ओजी का कंफर्मेशन आया है, यदनेश को भी डाउन किया, डैजल कोशिश करेंगे एक साथ दो प्लेयर्स को डाउन करेंगे, लेकिन तुरंत पीछे से कवर फायर, डैजल को भी डाउन कर दिया है। प्रतीक आखिरी खिलाड़ी बचे हुए हैं। पिछला एरांगल का मुकाबला था, TEAM OMEGA यासनाया पे जाके अटैक किया था वीएसटी के ऊपर और वहाँ पे तो मुँह की खानी पड़ी थी, लेकिन अभी के लिए वीएसटी ने अप्रोच की, आए सिवर्नी की तरफ, लेकिन नुकसान हो रहा है। NINJABOI ओपन से आने की कोशिश करेंगे, ऐसे में बीस्ट सामने की तरफ स्लग बॉय नजर आते हुए, स्लग बॉय स्मोक करके क्रॉस करना चाहते हैं और ये देखिए ग्रेनेड NINJABOI का।
निंजा जो भी है वीएसटी अभी के लिए बैकफुट में पहला खिलाड़ी यहाँ पर गवाते हुए NINJABOI को, NINJABOI को फर्स्ट पिक मिलता हुआ मौका है जरूर है यहाँ से कि अब एक भी खिलाड़ी ना गवाया जाए और इस पूरी फाइट को एक परफेक्शन के साथ। बट ये देखिए गुस्सा बिल्कुल ऑन टॉप चल रहा है कि अगर आप आए हैं तो इस तरह का फिनिशर तो आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। फिस्ट भी होगा और क्या पता पैन भी कर दिया जाए।
और यहाँ पे अब वो थोड़ा सा आखिरी दिन में भी मजा करना चाहते हैं, आए हैं जरूर TEAM OMEGA के ऊपर। हालाँकि आते ही दो प्लेयर्स आप उन्होंने गवा दिए, बट डैजल का वो नेट काफी शानदार साबित हुआ। डैजल सामने जरूर आया और डैजल को नॉक भी किया गया, बट बीस्ट को क्या रिवाइवल मिल पाएगा? जी हाँ, कोई आसपास बीस्ट के है नहीं। स्लग जा रहे हैं बीस्ट के पास रिवाइव करने के लिए।
ये देख, फिर इसी का जिक्र कर रहा था। अब जितने भी फ्रैग्स निकले कुछ ऐसे ही निकलेंगे। मैशेटी के साथ समाप्त तीसरा खिलाड़ी भी और जो आखिरी प्लेयर है क्या उसको भी समाप्त कर पाएँगे? बट बीस्ट को अनफॉर्चुनेटली बचा ना सके। ये परफेक्शन के साथ निकालना था। और स्पीरो देखिए पिछले मुकाबले का जो एंगल का बदला लेना था वो तो ऑलमोस्ट ले लिया है, लेकिन बीस्ट ओजी अभी हम कुछ भी यहाँ पर एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। यहाँ से हाथ में वेक्टर है और इस खिलाड़ी का बस मंसूबा यही है कि मैं बस तुरंत नॉक और तुरंत समाप्त ही करूँ यहाँ से TEAM OMEGA के उन खिलाड़ियों को। स्लग बॉय चार्ज इन करने की कोशिश, खिड़की से शायद हो सकता है बाहर निकलने का ट्राई कर सकते हैं, but
Your views on TEAM OMEGA performance? Yeah, TEAM OMEGA, I feel that it's a very good lineup. It's just that कि अभी ना बहुत कुछ चल रहा है, लोगों की नजरें उन पे हैं, सब चाहते हैं कि वो बहुत बढ़िया सा खेल रहे हैं, बट अभी के लिए वो ऐसा हो नहीं रहा।